जी।
गुरुजी मेरा एक प्रश्न है। श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा था कि जो मैं करता हूँ जो लोग करते हैं वो मैं कराता हूँ। तो फिर लोग अपराध क्यों करते हैं? क्योंकि श्री कृष्ण कहने कहा था पार्थ कि जो आप कर रहे हो वो मेरे द्वारा कर रहे हो। फिर लोगों से अपराध होता है तो श्री कृष्ण कर रहे हैं फिर ये तो। जब गीता में उन्होंने स्पष्ट बोला है तो।
अच्छा ये बताओ, आपके पास मोबाइल है?
है है सर।
किसका मोबाइल है?
ओप्पो।
अरे भाई है, ओप्पो कंपनी नहीं पूछ रहे हैं, किसका है, आपका है कि पिताजी का?
नहीं मेरा है मेरा है।
मोबाइल आपका है?
हाँ गुरुजी।
तो जब मोबाइल आपका है और आप यदि अपने मोबाइल से पाकिस्तान में किसी को फोन लगाएँगे, किसी आतंकवादी को, माना कि, तो आप कहेंगे नहीं जी फोन तो मोबाइल ने लगाया है, हमने थोड़ी लगाया है। भाई आप मोबाइल तो आपका है, तो ये बताओ कि ये शरीर किसका है?
यस गुरु हमारा।
तो जब शरीर आपका है तो फिर जो शरीर से पाप होंगे वो भी तो आपके ही होंगे। यदि आप ये कहते कि ये शरीर भगवान का है, आप यदि ये कहते कि ये शरीर भगवान का है, यदि आप ये मान लो कि ये शरीर भगवान का है, तो जो लोग इस मानसिकता से रहते हैं कि ये शरीर भगवान का है, उनके द्वारा फिर जो किया जाए उसके जिम्मेदार भगवान हैं, क्योंकि उसने अपने आप को भी भगवान का मान रखा।
भगवान का।
लेकिन आपने अभी अपने आप को ये मान रखा है कि ये मैं हूं, तो जब आपका शरीर है तो शरीर से किए गए पाप भी आपके होंगे। उच्च कोटि की स्थिति में पहुंचना पड़ता है बेटा। एक स्थिति तो ये है कि ये शरीर मेरा है, और एक स्थिति ये है कि ये शरीर भगवान का है। जो ये भगवान का मान लेते हैं वो लोग जो करते हैं वो भगवान की इच्छा है। लेकिन जो लोग ये मानते हैं कि मैं हूं, मैं कर रहा हूं, तो भैया अब तुमने किया जो भला बुरा उसका दंड तुम भोगो, फिर भगवान क्यों ना देंगे, वो तो हिसाब चुकाना। को ना काहू को सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता, भोगना पड़ेगा।
धन्यवाद गुरुजी।
खुश रहिए। जल्दी जल्दी फास्ट।
कौन है?
राधे राधे गुरु जी गुरु जी मुझसे बस एक सवाल था आपको जो भगवान श्री कृष्ण है वो किस वंश के हैं?
राधे राधे। हाँ, यदुवंशी हैं।
वही तो जहाँ तक है मुझे यही बताया गया है कि यदुवंशी, बहुत से लोग बोलते हैं कि नहीं यदुवंशी नहीं है, अदर कास्ट की है।
भगवान की कोई कास्ट नहीं होती बेटा, भगवान कास्ट वास्ट से नहीं तौले जाते, भगवान तो भगवान है।
राधे राधे गुरु जी, बस इतना ही पूछना था।
राधे राधे
गुरुजी को सत सत चरण स्पर्श।
जी।
गुरुजी मेरा नाम विष्णु यादव है। आपसे एक क्वेश्चन है कि स्वच्छ तन को महत्वपूर्णता देनी चाहिए कि स्वच्छ मन को?
हाँ, तन को महत्व देना चाहिए, स्वच्छ तन को या स्वच्छ मन को?
हाँ, किसको प्राथमिकता दें?
अच्छा, शांत रहो भैया, बढ़िया प्रश्न किया है भैया ने। किसको महत्व, आप पहले ये बताओ आप किसको महत्व देते, फिर हम बताएँगे।
सर स्वच्छ मन को महत्व देता हूं मैं तो।
अच्छा, बहुत ध्यान से सुन लो इनकी बातें, अभी फिर मैं इनसे कुछ सवाल पूछूंगा तो ये उत्तर देंगे, तो आप सुनना। मैया बैठो मेरी माँ। अच्छा सुनो, ये भैया कह रहे हैं स्वच्छ मन का महत्व ज्यादा है, स्वच्छ तन का मन महत्व नहीं। अब एक काम करो भाई,
नहीं ऐसा नहीं है सर, तन का महत्व है लेकिन मेरी नज़र में स्वच्छ मन का महत्व ज़्यादा है।
हाँ हाँ मैं आपकी नजर की बात कर रहा हूं। अब आप अपने घर जाना, एक लोटा लेना, लोटे को भीतर से तो बढ़िया साफ रखना और साफ करके उसमें गंगा जल भरना, और बाहर से कुत्ते का कुत्ते का मल लगा देना, मल मूत्र कुत्ते वाला।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हम्म।
बाहर कुत्ते, लोटे में कुत्ते का मलमूत्र लगा देना, गंदा पानी लगा देना, गंदगी लगा देना।
हम्म। हम्म।
तो बाहर से तो गंदगी लगी है और भीतर तो पवित्र था लोटा और पवित्र जल भरा है, तो क्या उस लोटे से आप पानी पियोगे?
हाँ।
आप
नहीं पिएंगे।
क्यों नहीं पियोगे?
क्योंकि वो अंदर से खराब, बाहर से दिखने में खराब है,
हाँ, लोटा अंदर से भी साफ होना चाहिए और ऐसे मन भी साफ होना चाहिए और बाहर भी साफ होना चाहिए।
बाहर से भी।
बाहर की शुद्धि भी और भीतर की शुद्धि भी। सर्वावस्थांगतोपि वा यह स्मरेत पुंडरीकाक्षाम सबाह्याभ्यंतर शुचि।
ठीक है सर।
तो हमें भीतर और बाहर, बाह्याभ्यंतर, बाहर और भीतर दोनों की शुद्धि चाहिए, ठीक है?
ठीक है गुरुजी, एक प्रश्न और है कि आपका कोई शॉर्ट वीडियो था इंस्टाग्राम पे, मेरे द्वारा किसी के द्वारा दिखाया गया मुझे, तो उसमें बताया गया कि <clears throat> आपने बताया कि श्रवण कुमार को दशरथ जी ने नहीं मारा है बल्कि रावण ने मारा है।
हाँ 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 हाँ।
तो उसका स्पष्टीकरण आप देंगे कि ये बात सत्य है कि वो वीडियो ही खराब है, मतलब एक तरीके से?
नहीं नहीं, वीडियो खराब नहीं है। दशरथ जी ने जो बाण मारा, वो कौन सा बाण मारा था?
हाँ। अब इतना तो मुझे नहीं पता।
शब्द भेदी बाण।
हाँ।
और शब्द भेदी बाण होता है कि जहां से शब्द निकल रहा होगा वहीं लगेगा।
हम्म। हम्म।
तो अब बताओ कि शब्द क्या छाती से निकल रहा था?
हम्म।
शब्द वो घड़ा पानी भर रहे थे घड़े से, तो आप बर्तन में जब पानी, बर्तन में पानी भरेंगे, कमंडल में या किसी भी पात्र में जब पानी भरेंगे तो पानी भरते समय एक ध्वनि होती है।
हम्म।
तो शब्द भेदी बाण जाके कहां लगेगा?
हम्म।
समाज में तो यही मान्यता है कि दशरथ जी ने बाण मारा,
जबकि शास्त्रों में भी शायद रामायण पढ़ते हैं उसमें भी ऐसा कुछ लिखा नहीं है।
हाँ हाँ, शब्द भेदी बाण तो दशरथ जी ने मारा, पर प्रश्न ये खड़ा है कि वो शब्द भेदी बाण था और शब्द छाती से निकल नहीं रहा था तो छाती में कैसे लग गया?
हाँ। हम्म। हम्म।
प्रश्न ये खड़ा है।
हम्म।
तो अब ये प्रश्न खड़ा हो जाएगा, इसलिए समाधान ये है कि दशरथ जी ने तो मारा, पर वहाँ रावण भी था, रावण माया भी था, माया उसकी चारों तरफ़ फैली है, तो माया के कारण रावण ने अपनी तरफ़ से उसने अपना खेल खेल लिया।
तो फिर जब जब उनके माता पिता ने श्राप दिया कि इनको ऐसा ऐसा होगा जिसने मेरे पिता की, मेरे पुत्र की हत्या की है तो फिर उनको सजा क्यों मिली?
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
वो अंधे हुए उन पुत्र वियोग
सजा नहीं मिली, समझो। रावण रा, दशरथ जी ने जब बाण मारा श्रवण को, उस समय दशरथ जी के संतान नहीं थी।
हम्म।
थी? उस समय संतान नहीं थी। तो श्रवण के माँ बाप ने क्या श्राप दिया कि जैसे मैं पुत्र वियोग में तड़प तड़प के मर रहा हूं, तुम भी तड़प तड़प के मरोगे। इससे क्या सिद्ध हो गया कि दशरथ जी के संतान थी नहीं, और उन्होंने श्राप दे दिया कि भाई तड़पोगे पुत्र वियोग में तब जब संतान होगी। तो श्राप नहीं था, श्राप के बहाने संतान का आशीर्वाद भी था कि संतान होगी, बाद में तड़पोगे। तो वहां पर उनका दोनों भाव हैं, श्राप तो था लेकिन वहां पर यह भी सिद्ध हो गया कि अब दशरथ जी को पुत्र होने वाला है। दशरथ जी के यहाँ कौशल्या माँ से।
मेरा लास्ट को लास्ट लास्ट क्वेश्चन है गुरुजी, बस।
बोलो।
जो वाल्मीकि रामायण है उसमें कितने कांड हैं, और जो इनकी रामायण है जो तुलसीदास जी की रामचरितमानस, उसमें कितने कांड हैं?
हाँ, रामचरितमानस में सात कांड हैं और वाल्मीकि जी में आठ, लवकुश कांड भी है उसमें।
हाँ, उसमें मुझे छह बताए गए।
पढ़ के देखो, बताए गए क्यों, बताने से क्या होता है, आप पढ़ो,
किसी ने बताया कि उसमें छह है और इसमें सात है।
आप देखो, गिनो ना, आप पूरे गिन लो।
हाँ।
बाल कांड है, अयोध्या कांड है, किष्किंधा कांड है, अरण्य कांड है, सुंदर कांड है, लंका कांड है, उत्तर उत्तर कांड है, लवकुश कांड है। उसमें उत्तर कांड नहीं तो किसी में उत्तर है, किसी में उत्तर नहीं है। रामचरित रामायण अने रामचरित सतकोटि अपारा, करोड़ों हैं। अब इसमें लवकुश कांड जो है, किसी में लव, तुलसीकृत रामायण में लवकुश कांड नहीं है, तुलसीदास जी ने लवकुश कांड नहीं लिखा, जबकि श्री वाल्मीकि जी ने लवकुश कांड लिखा है।
हाँ। हाँ। नहीं है। हाँ। हाँ।
तो वो कांड वाल्मीकि जी ने लिखा तो वो बढ़ गया, अब तुलसीदास जी ने नहीं लिखा तो वो कम हो गया।
ठीक है गुरुजी, धन्यवाद। ठीक, चरण स्पर्श गुरुजी, धन्यवाद।
खुश रहिए।